है फ्रेंज कैसे वाप से वाई हो वाल वी बिल्ब गूट तो फ्रेंज आज हम लेकर आए हैं आपके लिए फिर एक नया टॉप पे फ्रेंज तिस श्रागती आज हम लोग पढ़ेंगे लिंफ नोट के बारे में एंड इस्ट्रक्चर और इंके फॉंक्शन के बारे में भी ज स्ट्रक्चर होता है एंड इम्योन सिस्ट्रम का पार्ट होता है लिंफ नोट के होता है इम्योन सिस्ट्रम का पार्ट होता है लिंफ क्लाइंट फिल्टर सबस्टेंस तैट ट्रेवल थूद लिंफाटिक प्लोट और लिंफ क्लाइंट जो हमारी बॉड़ी में इंटर कर ज संद्रू जल्वाइक फ्लूड की लिंफोची है , इस की लिंफे लिंफॉसाइट सेज्राइब 누가 को तेंड है इस लिंफे मैं मिला कि वाइंड की लिंफोची होता है। जो भी बैक्टीरिया वाइरस हमारी बाडी में इंटर कर गया है तो उसको डिस्ट्राइब करने का बड़ लिंफोसाइट करता है अग जब हमारी बाडी में कोई प्रकार का बैक्टीरिया वाइरस इंटर किया है तो लिंफोसाइट ने क्या किया उस बैक्टीरिया वाइरस को कि अमुआ होगा है जए हमें होती है जिसलित लिंफ नूट कहते हैं इंस लिंफउ नूट कर जो डाइग्राम है इस बारे में जाल लेते हैं तो friends first of all लिखा है बॉल्फ की लिम्फ प्रॉइंग इन वन डायग्शन ये जो वाल्फ है friends ये वाल्फ क्या करती है ये लिंफ प्लॉइंग जो lymph का flow होता है वो सिर्फ एक ही direction में flow होता है अब फ्रेंज देखते हैं lymph flow by lymph vessels lymph जो flow होता है वो lymph vessels के द्वारा flow होता है and lymphocytes lymphocytes फ्रेंज क्या होता है यह हमने जानना है lymphocytes चो होते हैं बोल यह रहे चोपचरिया वार्यूälस को तो कि अदरके बाहर के अदर की जाता है और जो अंदर की दरब क strongly और लिंफ फ्लो आउट और लिंफ जो हता है उससे बाहर की तरफ जो है नोट्स जो है उनके बाहर की तरफ लिंफ जो है वो फ्लो हो जाता है अग फ्रेंड सेकते दें structure of lymph nodes structure of lymph nodes फ्रेंड्स lymph node जो है आप और gland kidney shaped organ होता है क्या होता है lymph node जो है वो kidney shaped organ होता है lymphatic system का kidney shaped organ होता है and adopted immune system और adopted immune system का भी एक part होता है a large number a large number of lymph nodes are linked throughout the body by the lymphatic vessels और जो हमारी पूरी बॉरी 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 में जो lymph nodes चाहते हैं ये तुरूआट दबॉरी होते हैं Tagen विसे पूरी बॉरी में चैसे होते हैं जो जुड़े होगे कैसे होते हैं अमारी बॉरी बॉरी में तो ये पूरी बोडी में lymphatic bacels से जुडए हुए होते हैं नेक्स दिखते हैं friends, they are major site of lymphocytes क्या नेक्स लिंफोसाइट की two major sites होते हैं two major sites कौन कौन से होते हैं B and T-cell आप friends देखते हैं next point lymph nodes are important for the proper function जो lymph nodes होता है वो important function करता है इम्योन सिस्टम का, जो इम्योन सिस्टम होता है, इसका important function करता है, अब इम्योन सिस्टम का important function means foreign particles, यानि कि जो भी foreign particles हमारी body में इंटर कर गया है, या cancer cell इंटर कर गया है, तो उसको destroy करता है, फ्रेंच सिकते हैं, next point, the size of lymph node is a form of few millimeters about one to two centimeter long, जो lymph node का size होता है, वो एक से दो centimeter long होता है, आप देखते हैं, functions के बारे में, lymph node के functions के बारे में, first of all, they filter out solid particles in current bacteria, lymph node जो होता है, वो जो भी bacteria, virus या जो body के लिए harmful substance है, body में इंटर कर गये हैं, तो उनको filter करने का work करता है, और यह filtering का work जो होता है, lymph node का measure, यानि की important work जो है, यह यह ही है, यह filter करता है, next, देखते हैं, they produce lymphocytes, और यह है lymphocyte को produce करता है, lymph node जो है, वो lymphocyte को produce करता है, आप पहले देखा, फ्रेंस, जो lymphocyte होता है, वो एक प्रकार क बैक्टिरिया वाइरस को destroy करता है, जो हमारी body में बाहर से इंटर हो जाता है, अब third point देखते हैं, friends, production of plasma protein like globulin, जो की, मतलब की lymph node क्या है, lymph node plasma protein का production करता है, जिसे कहते हैं, जिसे globulin कहते हैं, next, देखते हैं, the foreign substance, the foreign substance are trapped by the reticular fibers within the lymph nodes, और जो भी foreign substance, जो हमारी body में इंटर कर गए हैं, तो उनको क्या होता है, lymph node में कुछ reticular fibers होते हैं, lymph node में क्या होता है, जिसे क्या होता है, जिसे क्या होता है, अब जो हमारी body से बाहर foreign particles, हमारी body में इंटर कर गए हैं, वो हमारी body के लिए हम पूला है, तो जिसे क्या होता है, जिसे हम किसी प्रकार के infection or disease हो जाते हैं, नेक्स देखते हैं, the macrophyses destroy the foreign substance by the phagocytes, और जो macrophyses, यानि कि यह macrophyses क्या है, macrophyses जो होता है, एक प्रकार का cell होता है, जो कि foreign substances को, foreign substances को inhibit कर लेता है, ठीक है, अब देखते हैं, next wise, they act as a mechanical filter, क्या होता है, lymph node जो होता है, वो mechanical filter का भी work करता है, अभी mechanical filter का कैसे करता है, कि जैसे कि हमारी body में कोई भी poisoning substance है, तो उसको filter कर देता है, तो यह एक mechanical filter का भी work करता है, यह हम लोगों ने देखा, definition and structure and functions with diagram, तो friends, I think आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा, अगर आपके लिए helpful रहा है, तो please like and subscribe my channel, thank you so much my friends, कर दो